सब्सक्राइब करने के लिए फिर्स जो है हम मीन का यूज करें अब मीन को फाइंड आओ कैसे करते हैं किस तरह से डिस्क्रीट डाटा के लिए और किस तरह से ग्रॉप डाटा के लिए तो देखते हैं सब्सक्राइब के लिए मीन को कैलकुलेट किया था और कैसे कैलकुलेट किया था देखें सिस मीन और मीन आप जानते हैं कैसे डिनोट किया जाता है एक्स पर बात मीन क्या होता है मीन इस दा नथिंग बट एबरेज ऑफ गीवन ऑब्जरवेशन डाटा या गीवन डाटा पॉ लिए कि 10 marks कितनी student के हैं, 3 student के, and 11 marks कितनी के हैं, 4 student के, and so on, इस तरह आपका sigma fi आ जाएगा, जब आप ये frequency को calculate करेंगे, add करेंगे, और जब x i की multiply fi में कराते हैं आपका, तो क्या आता है, जैसे 10 into 3 is 30, and 4 into this is 44, and so on, ये इस तरह से, यहां से आप करेंगे, तो x i and fi का summation आजाएगा, जब add करेंगे, and this add को जब आप divide करेंगे, एक दूसरे से, यानि mean calculate करने के लिए, sigma fi x i, यानि इस summation को, sigma fi के summation से, यानि इस sum से divide करा देंगे, आपका mean आजाएगा, example से मैं आपको और clear कराता हूँ, example है, the marks obtained by 30 students, of class 10, of a certain school in a mathematics paper, consisting of 100 marks represented in a table below, find the mean marks obtained by the student, आपको mean marks निकालने, आप देख सकते हैं, आपको marks obtained by marks obtained and number of student, यहाँ पर देखे 10 marks जाएगे, वो 1 student के आएगे, and 20 marks है, वो 1 student के, 36 marks, 3 student के, 14 marks, 4 के, and so on, ये बाकी data, 95 marks, 1 student, अब solution के लिए, student, आपको यहाँ पर क्या निकालना है, mean निकालना है, तो recall that, to find the mean marks, mean marks निकालने के लिए, we require the product of each x i and corresponding f i, ये आप x i और corresponding f i निकालते हैं, इनकी multiply कराके, इनका समिशन, किस तरह से, हम table के अंदर put करेंगे, पहले हम x i को, then f i को, and then x i और f i का product, तो देखे ये, x i पहले यहाँ पर क्या है, यहाँ पर है, 10, 20, 36, 40, 50, 56, and 195 और number of frequency, 1, 1, 3, 4, 3, 2, 4, 4, 1, ये respective frequency है, तो ये आपने देखे, student इस तरह से यहाँ पर write down कर लिए, marks of 10 and number of student, अब इनकी respective multiply करा दीचे, student 10 की अगर हम 1 से कराएंगे, x i यहाँ पर 10 और इसकी respective frequency f i 1 है, तो 10 into 1 is 10, 10 बंजा 10, now 20 इसकी respective frequency क्या है, 1, तो 20 बंजा 20, यहाँ पर f i x i के लिए, now 36 के उसके बाद 3 से कराएंगे, तो 36, 3 बंजा 108, similarly 40 की 4 में, this and this, ये आप respective frequencies की, उनकी x i से multiply करा के, x i f i obtain करूंगे, similarly last वाला 95 x i, उसकी frequency 1 है, और 95 बंजा 95 है, अब जब total करेंगे, total f i कितना है अब total करेंगे, 1 plus 1 plus 3 plus 4 plus 3 plus 2 plus 4 plus 4 plus 1 plus 1 plus 2 plus 3 plus 1, ये कितना हैगा, 30, and उसी तर आप यहाँ पर क्या करेंगे, अब जो है, ये summation करेंगे, total ये summation, ये summation, जब आप total करेंगे, तो आप observation लेखके, summation करें, नब submission करने पर मैं directly मैंने लिखा हूआ है, वो कितना हैगा, 1779, ये आएग तो अब mean के लिए आप क्या करेंगे, mean के लिए simply sigma fi xi को divide कराएंगे, sigma fi से, sigma fi xi क्या आएगा, 1779, और fi क्या आएगा, sigma 30, अब ये जब आप divide कराएंगे, तो आपको value मिलेगे 59.3, तो ये आपका क्या है, mean mass obtained by the 30 student, ये आपने mean निकाला discrete data के लिए, अब student आप group data के लिए mean दे आपको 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 आपक